Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, नीट का application form फिल करते समय जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं वो बिल्कुल करेक्ट होने चाहिए। इसमें आपको जनरल कैटेगरी कैंडिडेट को फाइव प्रकार के डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं और बाकी कैटेगरी कैंडिडेट को सिक्स प्रकार के डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, जिसमें फोटोग्राफ, पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ और पोस्ट कार्ड साइज का फोटोग्राफ जो फोर इंटू सिक्स इंच होता है। इसके अलावा signature, left and right hand finger and thumb impression, इसके बाद में टेंथ की मार्कशीट या certificate और कैटेगरी certificate. जनरल के अलावा सभी कैंडिडेट को कैटेगरी certificate अपलोड करना है। अगर ये ठीक से अपलोड नहीं होंगे तो आपको टेंशन बनी रहेगी कि कहीं मेरा application form रिजेक्ट तो नहीं हो जाएगा, और ये टेंशन नीट की स्टडी में आपको बाधित साबित होगी। तो अभी आपको ये डॉक्यूमेंट्स ठीक तरह से अपलोड कर देना है ताकि बाद में कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। अब मैं आपको बताऊंगा कि आपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड कैसे करने हैं। तो सबसे पहले हम फोटोग्राफ्स की बात करें तो दो प्रकार के फोटोग्राफ आपको अपलोड करने हैं। एक पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ जो छोटा होता है और दूसरा पोस्ट कार्ड साइज का फोटोग्राफ जो बड़ा होता है, फोर इंटू सिक्स इंच का होता है। तो इसके लिए आपको ये दोनों फोटोग्राफ अभी बनवा लेने हैं क्योंकि इनकी जरूरत आपको एग्जाम के टाइम पर भी पड़ेगी। यानी कि ये दोनों फोटोग्राफ्स आपको एग्जाम के टाइम एडमिट कार्ड पर पेस्ट करने हैं। तो आप सिक्स से एट कॉपी पासपोर्ट साइज की फोटोग्राफ है उसका बनवा लें। इसको आपको एडमिट कार्ड पर पेस्ट, पेस्ट तो करना ही है, साथ में एग्जाम हॉल में अटेंडेंस सीट पर पेस्ट करना है। और इसकी जरूरत medical college में admission के समय भी होगी। ये सेम फोटो ही आपको admission के टाइम पर देने होगी। तो इसमें आप छह से आठ कॉपी इसकी बनवाकर अभी रख लें। पोस्ट कार्ड साइज की जो बड़ी फोटो होती है उसकी भी तीन से चार कॉपी बनवा लें। ये भी आपको एग्जाम के टाइम एडमिट कार्ड पर पेस्ट करनी होगी और बाद में medical college में एडमिट कार्ड की कॉपी सबमिट करनी होती है तो उसमें भी जरूरत पड़ सकती है। अब आपको ये दोनों फोटो सेम हो सकती हैं, आपकी ये दोनों फोटो हैं वो सेम हो सकती हैं, सिर्फ साइज में ही डिफरेंस होता है। वो है एक पासपोर्ट साइज की और एक पोस्ट कार्ड साइज की, यानी कि साइज ही छोटी या बड़ी है, बाकी फोटोग्राफ दोनों सेम हो सकते हैं आपको आपके। तो इनको बनवाते समय आपने जो ध्यान रखने वाली बात है वो ये है कि अगर आप ये जब दोनों फोटोग्राफ्स बनवाते हैं तो ये कलर और ब्लैक एंड वाइट हो सकते हैं। तो मैं तो आपको यहाँ प्रिफेयर करूँगा कि कलर ही बनवाना है और आजकल सभी कलर ही फोटो चल रहे हैं। तो इसमें जो आप फोटो बनवाएंगे 80% फेस आपका विजिबल होना चाहिए, विदाउट मास्क होना चाहिए। उसके अलावा जो आपके ईयर्स हैं वो भी विजिबल होनी चाहिए और ये वाइट बैकग्राउंड का होना चाहिए। अभी आप देखें, इसमें सैंपल देख रहे हैं आप, दोनों फोटो का सैंपल एक ही है, बस साइज में ही फर्क है। इसके अलावा वाइट बैकग्राउंड के अलावा जो इसमें नीचे कंप्यूटर द्वारा लिखा जाता है वो कैंडिडेट का नेम लिखा होना चाहिए, आपका नेम लिखा होगा फोटो के ऊपर, और इससे नीचे डेट ऑफ टेकिंग फोटोग्राफ, यानी कि किस तारीख को आप फोटोग्राफ ले रहे हैं, ये रिसेंटली होना चाहिए। जैसे कि आज फोटो ले रहे हैं तो आज की डेट होगी 9 अप्रैल 2022। तो इस प्रकार से आप इस पे डेट लिखवा लें दोनों फोटो पे। जो फास्ट पोस्ट कार्ड साइज का फोटोग्राफ है वो 10 से 200 केबी में अपलोड करना है, और यही जो आपका पोस्ट कार्ड साइज का और पासपोर्ट साइज का दोनों फोटो हैं इसी साइज में आपको अपलोड करने हैं। 10 केबी से 200 केबी के बीच में इमेज की साइज होनी चाहिए और जो इमेज का फॉर्मेट है वो जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। तो इस प्रकार से आप अपलोड करेंगे तो आपको किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इसमें फोटोग्राफ अपलोड के लिए। और इन्होंने लेफ्ट और राइट हैंड के फिंगर और थंब से सारे के सारे स्कैन करने हैं आपको। तो इसमें आप ये सैंपल देख रहे हैं, ये 10 से 200 केबी के बीच में आपको जरूरत पड़ेगी इसकी, जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। तो आपको ऐसा करना है कि इंक पैड से दोनों हाथों के अंगुली और अंगूठे ये इंक पैड में एक बार लगा लें एक साथ। लगाने के बाद में एक वाइट पेज ले लें, उस वाइट पेज पर दोनों हाथों के अंगुली और अंगूठे एक साथ पेस्ट कर लें, एक साथ इंप्रेस कर लें, ताकि इस प्रकार जो आप ये तो अभी आपको इस प्रकार का एक इमेज तैयार करना है इसके लिए, इंप्रेशन के लिए। तो इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एक वाइट पेज पर इस प्रकार से करके आप इसको अपलोड कर दें। इसके बाद सिग्नेचर, सिग्नेचर आपके रनिंग हैंड में होनी चाहिए।
ब्लॉक लेटर में भी नहीं होने चाहिए। जिस प्रकार से रनिंग में सिग्नेचर करते हैं उस प्रकार से रनिंग हैंड में होने चाहिए। ये फोर के बी से थर्टी के बी के बीच में जेपीजी फॉर्मेट में ये फोटो सॉरी सिग्नेचर होना चाहिए। तो आपके ये तीन प्रकार, चार प्रकार के डॉक्यूमेंट्स हो गए। इसमें दो तो पासपोर्ट साइज फोटो हो गए, पासपोर्ट का और पोस्ट कार्ड साइज का। इसके अलावा आपके impression हो गए लेफ्ट और राइट हैंड के, और इसके अलावा सिग्नेचर हो गए। तो ये चार प्रकार के डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड ठीक तरीके से कर देने हैं। इसके बाद आपने स्कैन करना है कैटेगरी certificate को। जो जनरल कैटेगरी के अलावा जो कैंडिडेट हैं, ईडब्ल्यूएस के हैं, ओबीसी के हैं, एससी एसटी कैंडिडेट हैं, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, इन सबको certificate अपलोड करना है और कैटेगरी certificate अपलोड करना है। तो ये आपको कैटेगरी certificate पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना होगा। जो इसकी साइज है 50 केबी से 300 केबी के बीच में होनी चाहिए। तो ये आपको अपलोड करना है इसमें। तो इसके लिए अपलोड करने के लिए आप स्कैनर से स्कैन कर लें या फिर अपने मोबाइल से आप registration कर रहे हैं तो इसको अच्छी तरह स्कैन कर लें पीडीएफ फॉर्मेट में, अच्छी तरह विजिबल होना चाहिए और इसके बाद में अपलोड कर दें। ऐसे ही आपको टेंथ की मार्कशीट अपलोड करनी है और जिन कैंडिडेट के पास में पीडब्ल्यूडी certificate है उनको पीडब्ल्यूडी का certificate अपलोड करना है। यहाँ ध्यान रहे कि जो ओबीसी का certificate अपलोड करेंगे, जिन कैंडिडेट का ओबीसी सेंट्रल लिस्ट में आता है, जिनका कास्ट सेंट्रल लिस्ट में आता है, वही कैंडिडेट यहाँ ओबीसी फिल करेंगे। जिनका सेंट्रल लिस्ट में नहीं आता है ओबीसी, स्टेट में ही ओबीसी है, तो वो स्टेट के लिए तो एप्लीकेबल जरूर है, लेकिन सेंटर में वो इस समय फॉर्म में जनरल कैटेगरी ही फिल कर ले अगर उनका सेंट्रल में ओबीसी नहीं आता है तो। तो वो स्टेट की counseling के लिए तो अपने ओबीसी में काउंट होंगे और सेंट्रल की counseling के लिए वो जनरल में काउंट होंगे। ऐसे ही कुछ कुछ स्टेट में ईडब्ल्यूएस का होता है, यानी कि ईडब्ल्यूएस का किसी किसी स्टेट में तो एक ही certificate होता है दोनों स्टेट का, लेकिन किसी में अलग अलग ये क्राइटेरिया है। तो इसमें सेम ईडब्ल्यूएस का भी यही है, सेंट्रल का जिन स्टेट्स में अलग बनता है वो ईडब्ल्यूएस का certificate अपलोड करें सेंट्रल में जिनका ईडब्ल्यूएस है। अदरवाइज फिर उनको अगर सेंट्रल में ईडब्ल्यूएस नहीं है तो फिर सेंट्रल का ईडब्ल्यूएस का certificate नहीं है तो उनको जनरल ही फिल करना होगा। तो ये कुछ कंडीशनें थी, आपको अपलोड सही तरीके से करना है, इसमें आलस बिल्कुल भी नहीं करना है। ये आपको फोटो अभी बनवा लेने हैं क्योंकि बाद में इनकी जरूरत तो पड़ेगी ही आपको, तो अभी बनवा करके इनको सही तरीके से अपलोड कर दें।
तो ये सबसे अच्छा रहेगा, आपको कोई टेंशन नहीं रहेगी और आप अच्छी तरह से स्टडी कर पाओगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।